नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
बिग बॉस के वॉइस नरेटर विजय विक्रम सिंह ने खुलासा किया है कि लोग शो में फेवरेट कंटेस्टेंट्स के एलिमिनेशन पर उन्हें धमकियां देते हैं। इस कारण उन्हें ऑनलाइन एब्यूजिंग का भी शिकार होना पड़ता है। इन सब चीज़ों से उनकी फैमिली को भी गुजरना पड़ता है। विजय तेरह साल से बिग बॉस के नरेटर हैं और सलमान खान के बाद उनकी आवाज़ ही इस शो की सबसे बड़ी पहचान है। 2018 में उन्होंने एक्टिंग करियर भी शुरू किया था। उन्होंने फैमिली मैन, स्पेशल ऑप्स और फर्जी जैसी वेब सीरीज में अपनी एक्टिंग का कमाल दिखाया है। हाल ही में एक इंटरव्यू में विजय ने ऑडियंस के साथ बातचीत की। उन्होंने कहा, मुझे लोगों को बताना है कि बिग बॉस की दो आवाज़ें हैं, लेकिन मेरी इस बात पर लोग विश्वास नहीं करते हैं। मैं बिग बॉस की आवाज़ में लोगों से बातचीत करता हूँ। उन्होंने आगे बताया कि वो शो में टाइम को लेकर अनाउंसमेंट करते हैं और टेलीविज़न पर दर्शकों को इवेंट के बारे में जानकारी देते हैं। वहीं वो जो आवाज़ कंटेस्टेंट्स के बीच बातचीत करती है वो किसी अन्य शख्स की है। विजय ने बताया कि पिछले दो साल में सोशल मीडिया पर उन्हें बहुत ट्रोल किया गया। इस पर वह कहते हैं कि पिछले दो सालों में लोगों के फेवरेट कंटेस्टेंट्स को शो से बाहर निकाले जाने पर मेरे साथ कई बार ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर बुरा व्यवहार हुआ। लोगों को बताया है कि मैंने कंटेस्टेंट को नहीं बाहर निकाला है, बल्कि वोट के आधार पर वे लोग शो से बाहर हुए हैं। वहीं एलिमिनेशन की अनाउंसमेंट में नहीं बल्कि बिग बॉस की दूसरी आवाज करती है। इस कारण कई बार मुझे धमकियां मिली है। परिवार वालों को इस मामले में घसीटा गया है, उन्हें भी धमकियां मिलती है। विजय ने इस बात का खुलासा नहीं किया कि बिग बॉस की दूसरी आवाज के पीछे असल शख्स कौन है। विजय ने कहा कि उन्हें इस बारे में कोई जानकारी नहीं है। वो आवाज़ शायद किसी मशीन के जरिए निकाली जाती हो। हालांकि उन्होंने ये कहा कि अगर उस आवाज़ के पीछे कोई इंसान है तो वो भी बस अपना काम कर रहे हैं।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।